नमस्कार, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम dahi जमाएंगे, जो कि dahi बहुत अच्छी जम के तैयार होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो किलो दूध है और फुल फैट दूध है। इन्हें हम दो तीन बार गैस पे खौला दिए थे, तो इसलिए इसमें ज़्यादा मोटी मलाई भी पड़ गई है और दूध का कलर भी अच्छा आ गया है। तो आप लोग अगर मेरे चैनल पर पहले बार आए हों तो प्लीज़ अभी SUBSCRIBE कर लें और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा दूध का मलाई जो बगल-बगल में था सारा हम एक चाकू की मदद से निकाल दिए हैं और ये स्टील के बर्तन में हम रखे हैं। तो स्टील के बर्तन से हम एक नॉन स्टिक कढ़ाई में रखेंगे, क्योंकि स्टील के बर्तन में dahi जो है हमारी अच्छी तरह बन नहीं सकती है, क्योंकि स्टील के बर्तन का तला जो है इतना बारीक होता है कि उसमें दूध पकड़ लेता है और जब दूध पकड़ लेगा तो हमारे dahi का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हम यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज किए हैं। आपके पास अगर ना नॉन स्टिक हो तो आप अल्मोनियम कढ़ाई या अल्मोनियम भगोने का यूज कर सकते हैं। तो जैसे आप देखे होंगे दादी अम्मा के हाथों की dahi कितनी अच्छी लगती थी। आप पहले का अगर खाए होंगे तो ज़रूर आपको याद होगा। तो उस तरीके से हम आज dahi जमाएंगे और बहुत ही लाजवाब dahi बन के तैयार होगी। तो इस भगोने से अब हम इस नॉन स्टिक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टील का भगोना है, इसलिए इसके तले में ज़्यादा लगा हुआ है। अगर कुछ देर और हम रख देते तो दूध का कलर जो है ख़राब हो जाता और टेस्ट भी ख़राब होता हो जाता। इसलिए हम यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई यूज कर रहे हैं। अब इनको हम गैस पे रख देंगे और धीमी आंच कर देंगे मीडियम पे, और एक उबाल आने तक हम इन्हें चलाएंगे ताकि हमारी जितनी भी मलाई है अच्छी तरह से मिल जाए। तो एक चम्मच की मदद से हम इन्हें चला दे रहे हैं ताकि सारी मलाइयाँ अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। अब इसके बाद हम इन्हें बिल्कुल नहीं छुएंगे, क्योंकि हमें इनमें एक मोटा मलाई लेना है। तो अगर बार-बार हम चलाएंगे तो हमारी मलाई जो है डिस्टर्ब हो जाएगी। अब इसके बाद हम चम्मच बिल्कुल नहीं लगाएंगे और इन्हें धीमी आंच पे बिल्कुल हम पकने देंगे। कम से कम हम इन्हें पंद्रह से बीस मिनट तक पकाएंगे। तो बीस मिनट बाद आप देख सकते हैं अच्छी तरह से दूध हमारा खौल रहा है और दूध का कलर आप देख सकते हैं हल्का गुलाबी आ गया है। अभी और गाढ़ा हमें करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 20 मिनट बाद हम इसमें दूध हमारा गाढ़ा हो गया है लमसम। 20 मिनट बाद हम इसमें केसर रखे हैं। केसर को हम 10 मिनट पहले भिगो दिए थे। उसके बाद हम इसमें केसर का यूज कर रहे हैं और इसे हम 3 से 4 मिनट तक और पकाएंगे ताकि केसर का सारा कलर अच्छी तरह से मेरे दूध में एब्जॉर्ब हो जाए। और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा। अब आप देख सकते हैं दूध हमारा खौल रहा है और केसर जितना केसर का धागा है सब ऊपर ऊपर निकल गया। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और गैस का आंच हम बिल्कुल धीमा किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ मलाई है, फ्रेश मलाई है, जो कि हम ज़्यादा दिन का नहीं रखे हैं, एक दिन का मलाई है। तो इस मलाई को हम इस दूध में डाल दे रहे हैं। आधा कटोरी है लमसम। इससे क्या होता है, दही का स्वाद और बढ़िया आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 चम्मच मिल्क पाउडर है, कोई भी मिल्क पाउडर हो, 2 चम्मच मिल्क पाउडर है और गुनगुना पानी है। इसमें हम 2 चम्मच गुनगुना पानी डाले हैं और इन्हें अच्छी तरह से हम मिला देंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गांठ ना रह जाए। तो देख सकते हैं आप, इस तरह से हम मिला दे रहे हैं। अब इसी में 1 चम्मच हम चीनी डाल दे रहे हैं। एक बार इस तरह से आप दही जमा के देखें और अपना अनुभव मुझे ज़रूर बताएं कि इस तरह से दही जमाने के बाद आपको कैसा लगा। बड़ी मस्त दही जम के तैयार होती है और खाने में फिर पूछिए मत कि कितना बढ़िया होता है। तो यहाँ पे साड़ी को हम बिल्कुल मलाई को ज़्यादा टच नहीं किए हैं, हल्का सा टच किए हैं ताकि हमारी मलाई बिल्कुल ना फूटे। और इसी बीच में मिल्क पाउडर और चीनी दोनों को डाल दिए हैं। अब इन्हें धीमी आंच तक हमें 2 मिनट तक पकाना है ताकि सारा चीज़ अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। अब आप देख सकते हैं 2 मिनट बाद हमारा दूध का साड़ी जो है काफ़ी मोटी हो गई है और ऊपर तक आ गई है। कोई बात नहीं, ये गैस जब हम बंद कर देंगे तो धीमे धीमे नीचे जाएगी। देखिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी मोटी मलाई हो गई है।
और गैस को बंद कर दिए। उसके बाद हम दो घंटा के लिए इन्हें रख दिए दे, रख दिए थे। उसके बाद दूध हमारा जो है ठंडा हो गया है। आप देख सकते हैं अंगुली को जब हम टच कर रहे हैं तो अंगुली हमारी इतना दूध गर्म है कि हमें ज़्यादा गर्म नहीं महसूस हो रहा है। ज़्यादा हमें गर्म नहीं रखना है, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म रहेगा तो हमारी दही अच्छी नहीं जमेगी और ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तब भी हमारी दही अच्छी नहीं जमेगी। तो ये दो तीन बातों को आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जामन है जिसमें हम एक चम्मच दूध डाले हैं। बहुत लोग पानी डालते हैं पर ऐसा आप ना करें, एक चम्मच दूध डाल के हम मिलाए हैं। और तीन चार इलायची है जिसको हम क्रश करके इसमें डाल दिए हैं ताकि इसका खुशबू और स्वाद दोनों और लाजवाब हो जाए। तो बीच में एक चम्मच की मदद से हम हल्का सा फोड़ दिए हैं मलाई को। उसके बाद हम इसमें तीन जगह हम आप देख सकते हैं तीन जगह दही को डाल दिए, बाकी थोड़ा सा बचा है तो इसको बगल बगल में हम गिरा दे रहे हैं। और इसके बाद हम इस चम्मच को थोड़ा सा मलाई के अंदर डालते हुए हिला देंगे ताकि हमारी जितना भी जामन है अच्छी तरह से दही में जगह जगह तक एब्जॉर्ब हो जाए। इस तरह से आप देख सकते हैं सारे दूध में जब हमारा जामन अच्छी तरह एब्जॉर्ब हो जाएगा तो अपने आप दही हमारी बिल्कुल टाइट जम के तैयार होगी। अब इन्हें हम क्या करेंगे कि किसी एकांत जगह पे हम चार से पाँच घंटे के लिए इन्हें रख देंगे। रखने के बाद इन्हें हम आपको दिखाएंगे कि कितना अच्छी दही हमारी जम के तैयार हो गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच घंटे बाद हम दही को आपको दिखा रहे हैं। देखिए इतना टाइट दही हमारी जमी है। इस तरह हम हाथों से टच कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं। और केसर का जो लच्छा है धागा ऊपर ऊपर देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। बड़ी अच्छी दही हमारी बन के तैयार हुई है। इस तरह से आप ज़रूर जमाएं। तो यहाँ पे आपको हम एक बार दिखा दे रहे हैं कि दही हमारी कितनी अच्छी जमी है। अब यहाँ पे एक पलटा हम लेते हैं और उससे हम दही को काट के आपको दिखाते हैं कितनी अच्छी दही हमारी बन के तैयार हुई है। इस तरह से आप देख सकते हैं।
ज़्यादा थिक दही हमारी है, इस तरह से आप देख सकते हैं। और आप एक बार पोहा से खाइए या रोटी से, बहुत अच्छी दही हमारी जमी है। एक बार हम और आपको दिखा दे रहे हैं, देखिए आप कैसे हमारी दही थिक है। तो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें कि हमारी दही कैसे बन के तैयार हुई है। तो।